हाय स्कॉर्पियंस, मैं आपसे शुरू करने वाली हूँ क्योंकि आपका बर्थडे नवंबर में आता है। अ, ऐसे तो लिब्रन्स का भी आता है, लेकिन <coughs> आपका बर्थडे नवंबर में आता है। नवंबर आम तौर पे स्कॉर्पियंस के लिए जाना जाता है, इसलिए ये रीडिंग्स की शुरुआत नवंबर का महीना आपके लिए कैसा रहेगा और इस इक्लिप्स का या इस मंगल के वक्री होने का असर आपके ऊपर कैसा होगा, इसके लिए आ, मैं यहाँ पर तीन डेक्स खोलकर बैठी हूँ। एक है आस ऑसेट इजिप्शियन oracle, एक है oracle tarot और एक है tarot. तो इस इतने सुंदर कार्ड्स हैं, छोटी-मोटी चीज़ें होती हैं लेकिन कार्ड्स बड़े प्यारे हैं। एक तो ये है हैप्पी फैमिली, तो मेरे हिसाब से ये कह रहा है कि आपका समय अपने घर वालों के साथ और अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ, इनर सर्कल के साथ बहुत बढ़िया होने वाला है। ना सिर्फ इसलिए कि आपका बर्थडे है और आप सेलिब्रेट करने वाले हो, बट हो सकता है कि आप अपने परिवार के साथ हॉलिडे पर जाओ। हो सकता है कि rainbow and it's like a complete family. So हाँ, आप अपने परिवार के साथ हॉलिडे पे जाओगे और बहुत ही अच्छा समय बिताओगे। यहाँ पर भी ये यही बता रहा है, नाइन ऑफ कप्स में आपकी हर इच्छा पूरी होने वाली है। काम के सिलसिले में हो सकता है कि कुछ लोग आपको नीचा दिखाने की कोशिश करें, आपकी काबिलियत पर शक करें, लेकिन इसमें मुझे ये नज़र आ रहा है कि आप उस उनसे, आप ऐसे माहौल से बस चल पड़ेंगे कि मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है, आपको जो समझना है समझो, आपको जो करना है करो, जो कहना है कहो, मुझे आपसे लड़ना नहीं है, मुझे बहसबाजी में नहीं पड़ना है। जबकि ये ऑसेट इजिप्शियन कार्ड्स आपको ये गाइड कर रहे हैं कि ये क्रोकोडाइल है और क्रोकोडाइल गॉड है इनका सोबेक, और इसकी ताकत की तरह आपको अपनी ताकत दिखानी है, लड़ना नहीं है, लेकिन अपने स्वाभिमान के लिए आपको ज़रूर खड़ा होना चाहिए। आपकी ज़िंदगी में अच्छा समय तो बहुत आ रहा है, लेकिन अच्छे समय के साथ कुछ चीज़ें, कुछ चीज़ों का अंत हो रहा है और हो सकता है वो अंत आपके लिए दुखदाई हो, लेकिन जब भी किसी चीज़ का अंत होता है तो एक नई चीज़ की शुरुआत होती है। एक फेज़, एक समय आपका ख़त्म हुआ और उसके बाद एक दूसरा समय शुरू होता है, क्योंकि रात के बाद दिन, दिन के बाद रात तो आती ही है। तो ये तो ज़िंदगी का चक्र है, पहिया है, ये तो चलता ही रहेगा, रुकने वाला तो है नहीं। अगर आप ट्रैवल करने वाले हैं, जो पॉसिबल है, जैसे कि इसमें भी मुझे ये लग रहा है कि आप हॉलिडे पे जाएंगे, आप ट्रैवल अगर करने वाले हैं तो हो सकता है किसी वजह से डीले हो जाए। आप कल जाना चाहते हैं, हो सकता है परसों जाना पड़े या फ्लाइट डिले हो जाए या किसी ना किसी वजह से आपको रुकना पड़ जाए, लेकिन आप जाएंगे और सुरक्षित रहेंगे। उसके अलावा ये कार्ड ये भी कहता है कि आपके बड़े बुज़ुर्गों को आपकी सेवा की ज़रूरत पड़ सकती है, उनकी तबीयत ख़राब हो सकती है। अगर आपकी तबीयत ख़राब है तो आपकी तबीयत ठीक हो जाएगी। छोटी-मोटी चीज़ें लगी रहती हैं। आ, हो सकता है कि आ, थोड़ा समय लगे, एक दिन की जगह दो दिन लग जाएगा, लेकिन तबीयत आपकी ठीक हो जाएगी। बहुत ज़्यादा कोई बड़ी परेशानी वाली बात नहीं नज़र आती है। आ, रिश्तों के मामले में भी कुछ रिश्ते ऐसे हैं जिनका ख़त्म होने का वक्त आ गया है। अब वो कौन से रिश्ते हैं ये तो आप जानो। आ, अगर आपके मन में ऐसा कोई पहला इंसान आता है, कोई ख्याल आता है, आ, आपको लगता है कि ऐसा हो सकता है या आपको ये लगता है कि नहीं ऐसा तो कुछ है ही नहीं, आप चाहें तो मुझे पर्सनली कॉल करके एक पर्सनल रीडिंग की अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। You can get in touch with me through my website Ginni Aneja dot com और टेलीग्राम है, व्हाट्सएप है, कॉल कर सकते हैं अपॉइंटमेंट के लिए। uh, अगर आपको ऐसा लगता है कि आप जानना चाहते हैं। वरना तो सबसे बेहतर ये रहता है कि let life throw surprises at you unless you want to be prepared to combat them. मतलब कि ज़िंदगी तो आश्चर्यजनक मोड़ लाती रहती है। आ, जब आप मोड़ मुड़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि वहाँ पर कौ-, कौन सी चीज़, कौन सा आश्चर्य आपकी, आपका इंतज़ार कर रहा है। आ, लेकिन हाँ, अगर आप उसके लिए तैयार होना चाहते हैं ताकि आपको पता हो कि हाँ ये होने वाला है तो मैं इसके लिए तैयार हूँ, बोलो ज़िंदगी क्या खेल खेलना है, फिर तो आप मुझे फ़ोन करके अपॉइंटमेंट ले सकते हो। आ, उसके अलावा, आ, और कोई चीज़ मैं देखूं रह गई हो तो सो बैक, आ, आपकी ज़िंदगी का एक साइकिल ख़त्म हो रहा है, ये तो मैं आपको बता चुकी हूँ। एंड ब्राइट बिगिनिंग्स, हाँ तो आ, ये चीज़ मैं एक्चुअली बता चुकी हूँ, लेकिन फिर भी मैं एक बार दोहरा दूंगी कि जब कोई एक फेज़ ख़त्म होता है तो उसके बाद नई शुरुआत होती है। हो सकता है कि ये फेज़ ख़त्म होने के बाद आपकी ये शुरुआत होनी हो। कोई ऐसी चीज़ जो आपकी ज़िंदगी में आपको परेशान कर रही थी वो ख़त्म हो जाए, उसके बाद वो चीज़ जिसका आप सदियों से इंतज़ार कर रहे थे कुछ समय बाद अचानक आपके सामने आए और आपकी ज़िंदगी की एक नई शुरुआत हो। इसलिए घबराने वाली कोई बात नहीं है। अम, एक चीज़ और याद रखना कि जब दिल, दिल में प्यार होता है ना, तो उसे, उस प्यार का कोई फ़ायदा नहीं अगर आपने उसे जताया नहीं। जताना बहुत ज़रूरी है। आ, सामने वाले को सपना तो आएगा नहीं कि आप उनके बारे में क्या सोचते हो। आपके बच्चे हों, आपकी बीवी हो, आपका पति हो, आपका माँ बाप हो, परिवार हो, दोस्त हो, उनसे कभी कभी क्यों, मैं तो कहती हूँ रोज़ ही आई लव यू कह देना चाहिए। आ, एक चीज़ है जो बाहर के पश्चिमी देशों में बहुत कॉमन है और अनफॉर्चुनेटली यहाँ नहीं करते लोग। वहाँ पर लोग सुबह शाम कितना भी एक से एक दूसरे से लड़ लें, घर से निकलते हैं तो आई लव यू कहते हैं, आते जाते आई लव यू कहते हैं। तो फिर हम क्यों नहीं कहते? एक दूसरे को एहसास क्यों नहीं दिलाते कि हम आपसे प्यार करते हैं? चाहे वो प्यार किसी का भी हो, कैसा भी हो, दोस्त से हो, माँ बाप से हो, आई लव यू कह देने से कोई कमिटमेंट नहीं हो जाती है। आपने अगर किसी से आई लव यू कह दिया, इसका मतलब ये नहीं कि उनका आपसे कोई ज़िंदगी भर का, मतलब एक दोस्त को अगर आपने कह दिया, वो अगर उसे गलत समझते हैं तो वो उनकी प्रॉब्लम है। आप चाहें तो उसे क्लैरिफाई कर दो कि भाई मैं तुम्हें एक दोस्त की तरह प्यार करता हूँ या करती हूँ। लेकिन एक चीज़ है कि जब हम किसी को ऐसी अच्छी बातें बोलते हैं, किसी की तारीफ़ करते हैं, तुम बहुत अच्छी लग रही हो, तुम बहुत प्यारी हो, तुम्हारी ये चीज़ मुझे बहुत पसंद है, ब्ला ब्ला, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें, या आई लव यू बोलते हैं, तो आपके शरीर के अंदर खून के कतरे कतरे में, आपके डीएनए में कुछ ऐसी चीज़ें एक्टिवेट होती हैं, कुछ हार्मोन्स एक्टिवेट होते हैं, सेरोटोनिन कह लो या जो भी टोनिन्स होंगे या क्लैनिन्स होंगे, मुझे नहीं पता उनके नाम, आ, ऐसे कुछ हार्मोन्स एक्टिवेट होते हैं जो आपको ज़िंदगी में आ, खुश रखते हैं। जब आप खुश रहते हो तो आप शुक्र करते हो खुदा का, और जब आप खुदा का शुक्र करते हो तो आपकी ज़िंदगी नेमतों से भर जाती है। इस बात को याद रखना बहुत ही मूल्यवान बात थी ये। Thank you so much for watching and goodbye Scorpions. This was for your sun sign, moon sign, ascendant sign. All right, see you soon.